obey. Obey का हिंदी में मतलब होता है निभाना, आज्ञा पालन करना, कहना मानना, पालन करना, आज्ञा पालन दिखलाना, हुक्म कहना या फिर हुक्म मानना। जब भी हमें कोई बात कहता है और उसकी बात हम मानते हैं या फिर हमें कोई ऑर्डर देता है या हमें कुछ समझाता है या कुछ सिखाता है तो उसकी बात जब हम मानते हैं तो उसे इंग्लिश में obey कहते हैं। किसी की बात को मानने में, मानने को या किसी का हुक्म मानने को इंग्लिश में obey कहते हैं। एक बार इन सेंटेंसेस को पढ़ लेते हैं। You must obey the captain's commands. आपको कप्तान की आज्ञा का पालन करना चाहिए। You must obey your parents orders. आपको अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए।
अपनी इंग्लिश को और अच्छा करने के लिए आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर और भी वीडियोस देख सकते हैं और आगे आने वाली ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।